नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। सामने है आपके एसयूवी सेगमेंट की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार Tata Nexon. कंपनी इस कार के लगभग 78 वेरिएंट ऑफर करती है। Nexon को बुक करते समय ज़्यादातर कस्टमर इसके वेरिएंट को सेलेक्ट करने में बहुत कंफ्यूजन में होते हैं। हो भी क्यों ना, इसके 78 वेरिएंट जो आते हैं। तो आपके कंफ्यूजन को कम करने के लिए हम बात करेंगे उस वेरिएंट की जो आपके लिए सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो। तो सस्पेंस को खत्म करते हैं और बात करते हैं Tata Nexon के XM plus S variant के बारे में। इस कार से जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने इस चैनल AP car को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। सामने है आपके Tata Nexon का XM plus S variant. इस कार में आपको दो इंजन ऑप्शन ऑफर किए जाते हैं, पेट्रोल और डीजल। पेट्रोल इंजन की अगर बात करते हैं तो 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर वाला इंजन आपको दिया गया है, जो 120 पीएस का पावर और 170 एनएम का टार्क जनरेट करता है। माइलेज आपको लगभग 13 से 14 सिटी में और 16 से 17 हाईवे में निकाल देगी ये कार। इसकी अगर प्राइस की बात कर ली जाए तो नौ लाख पंचानबे हजार एक्स शोरूम आपको मिल जाएगी। वहीं डीजल इंजन की बात कर लिया जाए तो इसमें 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर वाला इंजन यूज किया गया है, जो कि 110 पीएस की पावर और 260 एनएम का टार्क जनरेट करता है। लगभग 14 से 15 सिटी में और 20 के आसपास का माइलेज आपको हाईवे पे ये कार निकाल के देगी। प्राइस की बात कर लिया जाए तो ग्यारह लाख तीस हजार एक्स शोरूम इसकी प्राइस रखी गई है। इस कार में आपको भर भर के features कंपनी ने ऑफर किए हैं, सभी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से। कार के फ्रंट लुक को काफी मस्कुलर और बोल्ड डिजाइन के साथ पेश किया गया है। बड़ी सी ग्रिल आपको पियानो ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेगी, उसी में आपको टाटा का लोगो भी देखने को मिलेगा। बम्पर में एयर इंटेक के लिए बड़ी सी जाली दी गई है। इसके बाद बात करते हैं हेडलैम्प की, तो आपको प्रोजेक्टर और हेलोजन का मिक्सअप देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिक हेडलैम्प इस वेरिएंट में आपको दिए जाते हैं। उसके साथ में नीचे अगर बात कर लें तो फॉग लैंप आपको इसमें नहीं मिलेगा, उसके साथ में इंडिकेटर दे दिया गया है। फॉग लैंप आपको आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ेगा। इस वेरिएंट में आपको रेन सेंसिंग वाइपर भी ऑफर किए गए हैं। अब बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल की, तो भाई साइड प्रोफाइल का शानदार लुक आपके सामने है। कार में विंडो के आसपास का पूरा का पूरा इलाका आपको ब्लैक्ड आउट किया गया है, जिससे काफी शानदार लुक इसका आ रहा है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर ली जाए तो 209 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिलेगा। इसके अलावा टायर साइज की आइए बात करते हैं तो इसमें आपको 195/60 R sixteen के टायर साइज आपको दिए गए हैं। व्हील कैप भी आपको इसमें मिल जाएगा। ORVM की बात कर लेते हैं तो ब्लैक कलर में ORVM आपको दिए गए हैं, जिसमें इंडिकेटर भी आपको मिलेगा। डोर हैंडल को ब्लैक कलर में दिया गया है। इसके बाद सबसे ज्यादा डिमांड में रहने वाली सनरूफ इसमें आपको मिलेगी। रूफ रेल्स को भी दिया गया है, काफी बेहतरीन डिजाइन के साथ में यहाँ पे दिया गया है। शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद इस कार के रियर लुक के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले टेल लैम्प की बात करेंगे। एलईडी टेल लैम्प आपको दिया गया है, काफी शानदार डिजाइन आपको यहाँ देखने को मिलेगा टेल लैम्प का। इसके बाद हाई माउंट स्टॉप लैंप आपको मिल जाएगी। डिफॉगर नहीं मिलेगा इस वेरिएंट में आपको। इसके साथ रियर वाइपर भी आपको नहीं मिलेगा। टाटा का लोगो दिया गया है, उसके नीचे Nexon की बैजिंग दी गई है। रियर कैमरा आपको इस वेरिएंट में नहीं दिया गया है। बम्पर में आपको दो रियर पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाएंगे, जिससे कार पार्क करने में आपको काफ़ी हेल्प होगी। तो ये थे इस कार के एक्सटीरियर के features. अब आइए देखते हैं इस कार में इंटीरियर में क्या-क्या features कंपनी ने प्रोवाइड कराए हैं। तो फ्रंट डोर को ओपन करते ही आपको ब्लैक कलर में इसका डिजाइन देखने को मिलेगा, जो प्लास्टिक इसमें दी गई है। हार्ड प्लास्टिक आपको देखने को मिलेगी, सॉफ्ट टच नहीं दिया गया है इस वेरिएंट में। डोर पे ही आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाएंगे, जिसमें ड्राइवर साइड आपको वन टच डाउन भी देखने को मिल जाएगा। डोर में नीचे की साइड स्पीकर को दिया गया है। इसके बाद एक शानदार features आपको दिखाते हैं, जी हाँ, अम्ब्रेला होल्डर, जो कि काफी बढ़िया features है। इसके बाद इसमें आपकी आधा लीटर की बोतल आपकी आराम से फिट हो जाएगी और कुछ आप पेपर वगैरह भी रख सकते हैं। ORVM के कंट्रोल आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जिससे आप अपने ORVM को इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्ड कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे इस कार में लगी हुई सीट के बारे में, तो सीट आपको फैब्रिक में देखने को मिलेगी, जिसकी कुशनिंग काफ़ी शानदार है और थाई सपोर्ट भी काफ़ी बेहतरीन है। हेडरेस्ट इसमें आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं, जो अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। इस कार में आपको एक फ्लिप की दी गई है और जो दूसरी की दी गई है वो आपको नॉर्मल की दी गई है, जिसमें आपको टाटा का लोगो देखने को मिलेगा। ये वही की है जो टाटा मोटर्स काफ़ी लंबे समय से यूज करती आ रही है। डैशबोर्ड का फिट एंड फिनिश और डिजाइन काफ़ी बेहतरीन है, प्लास्टिक क्वालिटी भी बहुत बढ़िया दी गई है। स्टीयरिंग की बात कर ली जाए तो भैया इसमें आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग आपको प्रोवाइड कराई गई है, जिसके लेफ्ट साइड में आपको ऑडियो और वॉइस से जुड़े कंट्रोल दिए गए हैं। बीच में टाटा का लोगो और एयर बैग। राइट साइड में आपको कुछ नहीं मिलेगा। राइट साइड स्टॉक में आपको लाइट से जुड़े कंट्रोल मिलेंगे, ऑटो हेडलैम्प दिए गए हैं। इसके बाद लेफ्ट साइड स्टॉक में आपको वाइपर से जुड़े सारे कंट्रोल मिल जाएंगे। स्टीयरिंग को अगर आप एडजस्ट करना चाहते हैं तो केवल टिल्ट का ही ऑप्शन इसमें प्रोवाइड कराया गया है, टेलीस्कोपिक का ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात कर ली जाए तो भाई फुली डिजिटल आपको यहाँ पे दिया गया है। बीच में आपको एमआईडी दी गई है, जिसमें कार से जुड़ी पूरी जानकारी आपको वहां पे मिल जाएगी। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात कर लें तो 7 इंच का टच स्क्रीन आपको दिया गया है, जो कि हरमन के द्वारा बनाया गया है। ये एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड को बेहतरीन तरीके से सपोर्ट करता है। इसका टच रिस्पॉन्स भी बढ़िया है, कोई शिकायत आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी। मिड में आपको एसी वेंट दिए गए हैं, जिसके चारों तरफ पियानो फिनिश आपको देखने को मिलेगा। इस कार में आपको मैनुअल एसी दिया गया है, जिसके कंट्रोल आपके सामने है कुछ इस तरीके से। उसके नीचे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और उसी के बगल में आपको यूएसबी चार्जिंग पॉइंट भी देखने को मिल जाएगा। इस वेरिएंट में आपको मल्टी ड्राइव मोड्स का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। सिटी, इको, स्पोर्ट तीन मोड आपको इसमें प्रोवाइड कराए गए हैं। सेंटर कंसोल में आपको बड़ा सा स्टोरेज स्पेस प्रोवाइड कराया गया है। कप होल्डर भी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं इसके ग्लोब बॉक्स की। तो ग्लोब बॉक्स इसका आप जैसे ही खोलेंगे हाइड्रोलिक सिस्टम के साथ आपको दिया गया है, बेहतरीन सिस्टम है। बड़ा सा ग्लोब बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। रियर व्यू मिरर आपको नॉर्मल ही दिया गया है इसमें। इसके बाद ऊपर आपको यहाँ पे सनरूफ के कंट्रोल मिल जाएंगे। केबिन लाइट आपको एलईडी दी गई है जो कि काफी बढ़िया लाइट देती है। सनवाइजर आपको नॉर्मल ही देखने को मिलेगा। जो को पैसेंजर साइड सनवाइजर दिया गया है उसमें आपको मिरर देखने को मिल जाएगा। सनरूफ जो दी गई है यहाँ पे आपको नॉर्मल सनरूफ देखने को मिलेगी। बहुत बड़ा साइज उसका नहीं है, लेकिन इतना साइज जरूर है कि एक आदमी इसमें बाहर निकल सकता है। इस वेरिएंट में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल और हिल होल्ड कंट्रोल का भी features दे दिया गया है। यहाँ पर आपको स्पेस प्रोवाइड कराया गया है जिसमें आप अपने वैलेट वगैरह, कॉइन वगैरह रख सकते हैं। फ्रंट के बाद अब आइए देखते हैं कि रियर पैसेंजर के लिए क्या-क्या ऑफर किया गया है। तो जैसे ही रियर डोर आप ओपन करेंगे आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलेगी ब्लैक कलर में। पावर विंडो का कंट्रोल और एक लीटर की बोतल आपकी फिट हो जाएगी यहाँ पे। इसके अलावा नीचे आपको स्पीकर भी दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इस कार के रियर सीट के बारे में जो कि काफ़ी ज़रूरी है। रियर सीट में आपको हेडरेस्ट फिक्स दिए गए हैं, कुशनिंग काफ़ी बढ़िया है इसकी। इसके साथ सीट का थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया दिया गया है जिससे आपको थकान महसूस नहीं होगी। रियर पैसेंजर के लिए एसी वेंट भी प्रोवाइड कराया गया है। अब बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। तो 350 लीटर का बूट स्पेस आपको इसमें मिलेगा। बूट में आपको लाइट भी दी गई है और 3 केजी के हुक भी दिए गए हैं। इसके अलावा रियर पैसेंजर के लिए चार्जिंग पॉइंट जो दिया गया है वो रियर में दे दिया गया है, जहां पे आप उसको यूज कर सकते हैं। इसमें आपको टायर मोबिलिटी किट भी प्रोवाइड कराई गई है। तो ये थी Tata Nexon XM plus S. अब बात करते हैं कि इसे लेना चाहिए या नहीं। इस प्राइस रेंज में लगभग सभी ज़रूरी features आपको मिल जाते हैं। रियर कैमरा और फॉग लैंप अगर इसमें लगवा दिया जाए तो यह कार वैल्यू फॉर मनी हो जाएगी और आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन बन जाएगी। तो आपको यह कार कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर लें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।